हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कक्षा तीसरी हिंदी का पाठ 13 होनहार लइका नरेंद्र का प्रश्न और अभ्यास और भाषा अध्ययन और व्याकरण देखेंगे। प्रश्न नंबर पहला है, नरेंद्र काखर नाव रहीस? उत्तर, नरेंद्र स्वामी विवेकानंद के नाव रहीस। प्रश्न नंबर दूसरा, नरेंद्र कक्षा म का करत रहीस? उत्तर, नरेंद्र कक्षा म आँखी ला मूंदे मूंदे ध्यान लगा के गुरुजी के सबो बात ला सुनत रहीस। प्रश्न नंबर तीसरा, गुरुजी नरेंद्र ऊपर काबर खुशियागे? उत्तर होही, गुरुजी इतिहास पढ़ावत रहीस। गुरुजी देखिस कि नरेंद्र के ध्यान कोन जनी कहाँ रहीस। ओकर आँखी ह आधा मुंदाय रहीस अउ ओहर हालत डोलत नइ रहीस। गुरुजी ओला देखिस ते ओला बड़ रिस लागिस अउ का होगिस, घुसियागे। प्रश्न नंबर चौथा, गुरुजी के गुस्सा कइसे उतर गे? उत्तर, गुरुजी के गुस्सा के बलदा म नरेंद्र ह थोरिक मुस्किया के कहिस, मैं सुतत नइ हंव गुरुजी, जागत हंव। ओकर बात ल सुन के गुरुजी ओकर मुंह ल देखे ल धर लिस। ओ ह मने मने सोचे लागिस के यहाँ का भाई, अइसन किस्सा तो मैं ह न सुने रहेंव न देखे रहेंव। गुरुजी के गुस्सा उतर गे। प्रश्न पांचवा, नरेंद्र कइसन लड़का रह, लइका रहीस? उत्तर, नरेंद्र अब्बड़ होनहार लइका रहीस। प्रश्न छठवां ए, आगू चल के नरेंद्र ल का नाव ले जाने गिस? उत्तर, आगू चल के नरेंद्र ल स्वामी विवेकानंद नाव ले जाने गिस। प्रश्न दूसरा ए, कोन ह कोन ल कहिस? पहला, कस रे मुरुख, कक्षा म बइठ के सुतत हस रे। उत्तर, गुरुजी ह नरेंद्र ल कहिस। दूसरा, मैं सुतत नइ हंव, जागत हंव, नरेंद्र ह गुरुजी ल कहिस। तीसरा, त अइसने सुते अस काबर बइठथस बेटा, गुरुजी ह नरेंद्र ल कहिस। आगे है भाषा अध्ययन और व्याकरण। प्रश्न पहला, खाल्हे लिखाए कठिन शब्द ल लिखो और पढ़ो। लक्षण, गुस्सा, सरस्वती, नरेंद्र, सकपकागे, विवेकानंद और इंतकाल। प्रश्न दूसरा, उल्टा अर्थ वाले शब्द लिखो। हिनमान, एकर उल्टा होही सम्मान। गुस्सा, उल्टा होही शांत। परदेस, एकर उल्टा अर्थ वाला शब्द होही देश के परदेस। गुण के अवगुण, दुश्मनी के दोस्ती, जन्म के मरण। प्रश्न तीसरा, वाक्य में प्रयोग करो।
पहला नान्हेपन, नरेंद्र नान्हेपन ले होनहार रहीस। दूसरा गुस्सा, गुरुजी गुस्सा होगे। तीसरा गुरुजी, हमर गुरुजी अच्छा पढ़ाथे। उज्जर, नरेंद्र ह भारत देश के नाव ल उज्जर करिस। प्रश्न नंबर चौथा, चार संग्रह शब्द खोजो और लिखो। संग्रह शब्द यानी जो ला एक साथ प्रयोग किए जाथे, जैसे कि पढ़ाई लिखाई, सिलाई कढ़ाई, देश परदेश, यहाँ उहाँ, दाई ददा और भाई बहनी। आगे है मुहावरा। आँखी लाल होना, एकर अर्थ होथे क्रोधित होना। मुंह ललियाना, गुस्से या शर्म से मुंह लाल हो जाना। तीसरा नंबर सकपकाना यानी कि सहम जाना। ये था हमारा प्रश्न अभ्यास और भाषा अध्ययन और व्याकरण। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.